दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं गांव के बारे में। दरअसल बहुत से लोग तो गांव के बारे में जानते हैं, आप भी जानते होंगे कि गांव किसे कहते हैं, गांव जो है कैसा होता है। लेकिन जब एग्ज़ाम में पूछ दिया जाता है तो उसको थोड़ा एक्सप्लेन करना, मतलब शब्दों में एक्सप्लेन करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो इसी के बारे में आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि gaon kise kahate hain, gaon ki paribhasha, gaon ke prakar और गांव की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। ये चार टॉपिक आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो बिल्कुल छोड़कर मत जाइएगा, लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप गांव के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं तो, अगर आपके एग्जाम में भी सवाल आ जाए गांव के बारे में तो आप आसानी से अपना उत्तर लिख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि गांव का क्या अर्थ होता है। या कंटेंट अगर आपको चाहिए तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि यह कहां से मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, gaon ka arth क्या होता है। गांव या ग्राम का अर्थ होता है छोटी-छोटी मानव बस्तियां। अब जैसे जो बस्तियां होती हैं वो छोटी होती हैं, ठीक है। जैसे ये एक बस्ती है जो छोटी है, जनसंख्या भी कम है, ठीक है, और यहाँ पर जो है क्षेत्र भी थोड़ा कम है, लेकिन वैसे गांव में क्षेत्र ज़्यादा होता है और जनसंख्या कम होती है। और शहर में क्या होता है कि शहर में क्षेत्र कम, क्षेत्र कम होता है और जनसंख्या ज़्यादा होती है, उल्टा होता है। गांव में क्षेत्र ज़्यादा और जनसंख्या कम, और शहर में क्षेत्र कम और जनसंख्या ज़्यादा होती है। तो गांव या जो ग्राम होती है, मतलब उसी को गांव या ग्राम कहा जाता है। तो गांव का मतलब होता है छोटी-छोटी मानव बस्तियां जिनकी जनसंख्या कुछ जो सौ या पाँच हज़ार या दस हज़ार के बीच होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। जहाँ की बड़ी आबादी खेती और अन्य परंपरागत पेशे से जुड़ी होती है। यहाँ रहने वाले सदस्य आपसी आत्मनिर्भरता से सामाजिक संबंधों का विकास करते हैं। गांव की ऐतिहासिक रूपरेखा गांव की उत्पत्ति के संबंध में विद्वानों में आम सहमति का अभाव है। कुछ विचारकों का मत है कि गांव की उत्पत्ति का मुख्य आधार सभ्यता का विकास है। सभ्यता के विकास ने मनुष्य के ज्ञान को विकसित किया, जिसके परिणाम स्वरूप मनुष्य ने विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विभिन्न प्रयास शुरू किए और विभिन्न अनुभवों और प्रयासों के बाद उसे संतुष्टि प्राप्त हुई। यह प्रक्रिया समय के साथ निरंतर चलती रही और वर्तमान समय में जो शहर हैं, जो नगरों हैं, ठीक है, जो नगर हैं, कस्बे जो हैं, उन सब की संरचना गांव की संरचना से ही विकसित हुई है। मतलब आज के टाइम में जो शहर हैं, जो बड़े बड़े महानगर हैं, वो सभी पहले एक गांव हुआ करते थे, ठीक है। यानी गांव की संरचना से ही वो धीरे धीरे शहरों में बदला है, यानी गांव से ही धीरे धीरे शहर में बदला है। अब चलिए यहाँ तक समझ गए कि गांव का मतलब क्या होता है। तो गांव का मतलब क्या होता है? तो गांव जो होता है वो छोटी छोटी मानव बस्तियां होती हैं, ठीक है, जिनकी जनसंख्या कुछ सौ या हजार के बीच होती है। यहाँ तक समझ गए। इसके बाद चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं gaon ki paribhasha. अब gaon ki paribhasha जो है बहुत सारे विद्वान हैं जिन्होंने दी है, उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे इसमें। देखिए, जो बर्ट्रांड हैं, ठीक है, उन्होंने ग्रामीणता के आधार पर दो आधारों को प्रमुख माना है। यानी बर्ट्रांड जो थे उन्होंने ग्रामीणता के आधार सॉरी ग्रामीणता के निर्धारण में दो आधारों को प्रमुख माना है। कौन कौन? एक तो है कि कृषि द्वारा आय करने वाले लोग और जीवन यापन करने वाले लोग, ठीक है। यानी गांव के लोगों को जो है आ, लोगों को यानी गांव को शहर को, गांव को और शहर को किस तरह से बांटा जा सकता है, उन्होंने ये दो आधार लिए हैं। पहला तो कृषि द्वारा आय तथा जीवन यापन, और दूसरा कम घनत्व वाला जनसंख्या क्षेत्र। ये दो आधार हैं जिनसे कि गांव को अलग किया जा सकता है। अगले विद्वान हैं मैरिल और एलरिच। उन्होंने क्या परिभाषा दी है, चलिए जानते हैं। उन्होंने कहा कि ग्रामीण समुदाय के अंतर्गत संस्थाओं और ऐसे व्यक्तियों का संकलन होता है जो छोटे से केंद्र के चारों ओर संगठित होते हैं तथा सामान्य प्राकृतिक हितों में भाग लेते हैं। इन्होंने कहा कि ग्रामीण जो समुदाय है, ग्रामीण समाज है, उसके अंतर्गत संस्थाओं और ऐसे व्यक्तियों का संकलन होता है जो कि मतलब कि एकदम छोटा केंद्र होता है उनका, मतलब एरिया छोटा होता है और उसी में वो लोग संगठित रूप से काम करते हैं, अपना संगठित रूप से जीवन यापन करते हैं।
ये उन्होंने कहा है मैरिल और एल्ड्रिज ने। अब अगले विद्वान हैं सैंडरसन। उन्होंने क्या कहा कि एक ग्रामीण समुदाय में स्थानीय क्षेत्र के लोगों की सामाजिक अंतःक्रिया और उनकी संस्थाएं सम्मिलित थीं, जिसमें वह खेतों के चारों ओर बिखरी झोपड़ियों अथवा बिखरी सॉरी बिखरी झोपड़ियों तथा पूर्वा या ग्रामों में रहती हैं और जो उनकी सामान्य क्रियाओं का केंद्र है। अगले विद्वान है पीके। उन्होंने कहा है कि ग्रामीण समुदाय परस्पर संबंधित तथा असंबंधित उन व्यक्तियों का समूह है जो अकेले परिवार से अधिक विस्तृत एक बहुत बड़े घर या परस्पर निकट स्थित घरों में कभी अनियमित रूप में तथा कभी एक गली में रहता है तथा मूलतः अनेक कृषि योग्य खेतों में सामान्य रूप से कृषि करता है। मैदानी भूमि को आपस में बांट लेता है और आसपास की बेकार भूमि में पशु चराता है, जिस पर निकटवर्ती समुदाय की सीमाओं तक वह समुदाय अपने अधिकार का दावा करता है। अगले विद्वान हैं फेयरचाइल्ड। उन्होंने कहा है कि ग्रामीण समुदाय पड़ोस की अपेक्षा विस्तृत क्षेत्र है। पड़ोस मतलब जो शहर है, जो शहर की अपेक्षा विस्तृत क्षेत्र होता है, जिनमें सॉरी जिसमें आमने सामने के संबंध पाए जाते हैं, जिसमें सामूहिक जीवन के लिए अधिकांशतः सामाजिक, शैक्षणिक, धार्मिक एवं अन्य सेवाओं की आवश्यकता होती है। जो ग्रामीण जीवन होता है उसमें सामाजिक क्रियाएं होती हैं, शैक्षणिक क्रियाएं भी होती है, यहाँ पर लोग धार्मिक क्रियाएं भी होती है, धर्म को लोग मानते हैं, ठीक है, और सेवाओं की आवश्यकता होती है, और जिनमें मूल अभिवृत्तियों एवं व्यवहारों के प्रति सामान्य सहमति होती है। ज़्यादा यहाँ पर लोगों में मतलब एटीट्यूड कहें तो ज़्यादा एटीट्यूड या नहीं होती है, व्यवहार सामान्य होते हैं। अगले विद्वान है सिम्स। उन्होंने कहा है कि समाजशास्त्रियों में ग्रामीण समुदाय को ऐसे बड़े क्षेत्रों में रखने की प्रवृत्ति बढ़ रही है जिसमें समस्त अथवा अधिकतर प्रमुख मानवीय हितों की पूर्ति होती है। जो सिम्स का कहना है कि समाजशास्त्रियों ने क्या कहा है कि मतलब समाजशास्त्रियों का यह मानना है कि ग्रामीण समुदाय को ऐसे क्षेत्र में लोग रख रहे हैं, मतलब समाजशास्त्री जो हैं ऐसे क्षेत्र में रख रहे हैं गांवों को जिसमें कि अधिकतर जो प्रमुख मानवीय हितों हैं उसकी पूर्ति होती है।
अगले विद्वान हैं आर के पाटिल। इन्होंने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्र में सामान्य ग्राम स्थान पर समीपस्थ गृहों में निवास करने वाले परिवारों के समूह को सामान्यतः ग्राम की अभिव्यक्ति के रूप में समझा जा सकता है। अगला है ए आर देसाई। उन्होंने कहा है कि गांव यानी ग्राम्य समाज की इकाई है। ठीक है, गांव क्या है? ग्राम्य समाज की इकाई है। यह रंगशाला के समान है जहां ग्राम जीवन को प्रकट करता है और कार्य करता है। यहाँ तक आप समझ गए कि कौन-कौन से विद्वानों ने क्या परिभाषाएं दी है। अगर एग्जाम में आता है तो आपको यही परिभाषा लिखना पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने जो कहा है बिल्कुल वही लिखना वहाँ पर जो है वही लिखना होता है। दूसरा अगर आप लिखते हैं तो आ, मतलब गलत होने का चांस थोड़ा होता है, मतलब मिलता जुलता होना चाहिए। ठीक है, अब चलिए जानते हैं हम लोग gaon ke prakar. जो डॉक्टर सी एस दुबे एक हैं, ठीक है, समाजशास्त्री हैं, उन्होंने गांव के वर्गीकरण के छह आधार प्रस्तुत किए हैं। यानी कि उन्होंने कहा कि गांव को इन छह आधारों पर वर्गीकृत किया जा सकता है, मतलब इन छह आधारों पर बांटा जा सकता है, जिनमें पहला है आकार, जनसंख्या और भू क्षेत्र के आधार पर। दूसरा है प्रजातीय तत्व एवं जातियों के आधार पर। तीसरा है भूमि के स्वामित्व के आधार पर और चौथा है अधिकार एवं सत्ता के आधार पर। पांचवा है दूसरे समुदाय से दूरी के आधार पर और छठा है स्थानीय परंपरा के आधार पर। बहुत से गांव जो हैं स्थानीय परंपरा के आधार पर भी जाने जाते हैं। चलिए आगे एच जे पीक हैं, ठीक है, एच जे पीक, उन्होंने गांव का वर्गीकरण मानव के भ्रमणशील जीवन से कृषि अवस्था वाले जीवन चक्र के आ, जीवन तक के उद्विकास के आधार पर किया है। मतलब जो एच जे पीक हैं उन्होंने गांव का वर्गीकरण मानव के भ्रमणशील जीवन और कृषि अवस्था कृषि अवस्था को देखते हुए और भ्रमणशील जीवन को देखते हुए उन्होंने गांव का वर्गीकरण किया है। इस दौरान मानव के अनेक अस्थायी और अस्थायी प्रकार के गांव बसाए हैं। अब देखिए इन्होंने एच जे पीक ने किस आधार पर किया, तो भ्रमणशील जीवन, जो भ्रमणशील गांव वाले लोग होते हैं, भ्रमणशील होते हैं, जो कि मतलब कि कृषि के लिए या अन्य चीज़ों के लिए वो अस्थायी नहीं होते हैं, ठीक है, एक जगह से दूसरे जगह पर आते जाते रहते हैं।
उस आधार पर, और जो है कृषि करने वाले लोगों के आधार पर, मतलब जो अस्थायी होते हैं और जो अस्थायी होते हैं। चलिए जानते हैं अस्थायी और अस्थायी के बारे में। देखिए, प्रवासी कृषि ग्राम, इन्होंने एच जे पीक ने तीन भागों में बांटा है। पहला है प्रवासी कृषि ग्राम। इस प्रकार के गांव अस्थायी प्रकार के होते हैं। ऐसे गांवों के निवासी किसी स्थान पर थोड़े समय तक रहते हैं और फिर उस स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर कृषि करने चले जाते हैं। इसको कहा जाता है अस्थायी, ठीक है, अस्थायी ग्राम। वे लोग कितने समय तक एक स्थान पर निवास करेंगे यह भूमि की उर्वरा शक्ति, मौसम की अनुकूलता और जीवन यापन के साधनों की उपलब्धता आदि कारकों पर निर्भर करता है। आपने एक सुना होगा जियोग्राफी में कि कर्तन दहन प्रणाली, ठीक है, या घुमंतु खेती, घुमंतु कृषि के बारे में आपने सुना होगा। लोग क्या करते हैं कि एक जगह पर जब जब ज़मीन की उर्वरा शक्ति खत्म हो जाती है तो वो दूसरे जगह पर जाते हैं और वहाँ की उर्वरा जो जहाँ पर मतलब उर्वरा शक्ति होती है वहाँ पर जाते हैं और फिर वहाँ पर खेती करते हैं। फिर वहाँ की उर्वरा शक्ति अगर ख़त्म हो जाती है तो फिर दूसरे जगह पर जाते हैं जहाँ पर उर्वरा शक्ति होती है, वहाँ पर जाएंगे, उसके बाद वहाँ पर खेती करेंगे। फिर ऐसे ही करते हैं वो लोग, जहाँ पर मतलब उर्वरा शक्ति खत्म होती जाती है वो धीरे धीरे वो उस जगह को छोड़ने लगते हैं। तो इसी तरह से अस्थायी जो प्रकार का गांव भी है, ये लोग क्या करते हैं, खेती के लिए रहते हैं, उसके बाद उर्वरा शक्ति खत्म हो जाती है तो दूसरे जगह पर शिफ्ट हो जाते हैं। अब चलिए दूसरा जानते हैं अर्ध अस्थायी कृषि। ऐसे गांव में लोग कई वर्षों तक निवास करते हैं और जब भूमि की उर्वरा शक्ति नष्ट हो जाती है तो वे गांव छोड़कर दूसरे उपजाऊ स्थान पर जा बसते हैं। ऐसे गांव पहले प्रकार के गांव में गांव की तुलना में अस्थायी होते हैं। ये अब पहले वाला जो मैंने बताया ना प्रवासी कृषि ग्राम, ठीक है, इसको अस्थायी ग्राम भी कह सकते हैं, ठीक है, अस्थायी ग्राम। ये मतलब प्रवासी कृषि ग्राम की जगह पर आप अस्थायी ग्राम भी लिख सकते हो। चलिए, अर्थ अस्थायी कृषि ग्राम क्या है, तो ये लोग क्या करते हैं कि कुछ वर्षों तक मतलब कि अधिक जो अस्थायी वाले लोग होते हैं उससे कुछ अधिक समय तक लोग रहते हैं एक जगह पर, ठीक है, मतलब जल्दी जल्दी ये लोग अपना जो है शिफ्टिंग नहीं करते हैं, मतलब कि जगह नहीं बदलते हैं, थोड़ा समय बाद जगह बदलते हैं, ठीक है। अब अस्थायी कृषि वाले ग्राम कैसे होते हैं, तो इस प्रकार के गांव में लोग पीढ़ियों से नहीं शताब्दियों से रहते आए हैं। मतलब शताब्दियों मतलब सौ साल ऐसे, दो सौ साल ऐसे ऐसे।
वही कृषि करते हैं और इनकी प्रकृति अस्थायी एवं रूढ़िवादी होती है। प्राकृतिक विपदाओं और आर्थिक संकटों को झेलकर भी लोग इन गांवों में रहते हैं। भारत में अधिकांशतः इसी प्रकार के गांव देखने को मिलते हैं। जो अस्थायी गांव होते हैं वो क्या होते हैं कि कुछ भी हो जाए वो उस गांव को छोड़कर नहीं जाते हैं, ठीक है। कुछ भी हो जाए वहाँ पर जो है कितना भी संकट आ जाए या प्राकृतिक विपदा आ जाए, लेकिन वो गांव छोड़ करके नहीं जाते हैं, उसी को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। ऐसे ग्राम को जो है अस्थायी ग्राम कहा जाता है, ठीक है। अस्थायी ग्राम मतलब एक जगह पर जो रहते हैं। यहाँ तक आप समझ गए। अब चलिए आगे और जानते हैं, और भी बहुत आधार पर बांटा गया है गांवों को। अब जो सोरोकिन है उन्होंने गांव के वर्गीकरण के जो है दो आधार बताए हैं, ठीक है। सोरोकिन वो भी एक समाजशास्त्री विद्वान है, उन्होंने दो आधार बताए हैं। कौन कौन? घरों के संगठन के आधार पर और भूस्वामित्व एवं सामाजिक वितरण के आधार पर, सॉरी सामाजिक स्तरण के आधार पर ना, सामाजिक स्तर के आधार पर। तो घरों के संगठन के आधार पर गांव को दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन? पहला तो केंद्रित ग्राम और दूसरा विकेंद्रित ग्राम। केंद्रित ग्राम क्या होता है कि ऐसे गांव में, ठीक है, जो केंद्रित ग्राम होता है गांव, ऐसे गांव में किसान घरों का एक झुंड बनाकर रहते हैं। उनकी कृषि योग्य भूमि गांव से बाहर होती है और एक ही निवास स्थान पर साथ साथ रहने से उनमें दृढ़ और सहसंबंध जीवन का विकास होता है। जैसे ये लोग करते क्या हैं केंद्रित ग्राम वाले लोग, कि उनकी जो खेती करने वाले भूमि होती है वो अलग होती है, ठीक है, और ये लोग जितने भी लोग होते हैं वो एक जगह पर रहते हैं, मतलब एक जगह पर अलग रहते हैं, ठीक है। घर एकदम पास पास होते हैं और एक जगह पर ये लोग अलग होते हैं। और ये लोग क्या करते हैं कि खेती करने के लिए जो ज़मीन होता है वो अलग होता है, ठीक है, और एक जगह पर ये लोग रहते हैं। अब विकेंद्रित ग्राम किसको कहेंगे? तो ऐसे ग्रामों में किसान अपने अपने खेतों के किनारे छोटे छोटे समूह बनाकर घरों में निवास करते रहते हैं। अब विकेंद्रित ग्राम कैसे होता है? जैसे ये मान लीजिए खेती करने वाला ज़मीन है, ठीक है, जिसका ज़मीन है वो क्या करेगा कि अपना घर यहाँ पर बना लेगा, ठीक है, ज़मीन के बगल में। और केंद्रित ग्राम में क्या था कि भले ही लोगों की ज़मीन कितना भी हो वो अलग रहता था और वो लोग रहते थे एक साथ सब लोग। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जिन लोगों की ज़मीन यहाँ पर है वो लोग यहाँ पर रहेंगे, जिन लोगों की ज़मीन यहाँ पर है वो लोग यहाँ पर रहेंगे, ठीक है, ऐसे मतलब अलग अलग रहते हैं। उनके निवास के जो स्थान है वो बिखरे हुए होते हैं, अतः उनके सामाजिक जीवन में विभेदीकरण उत्पन्न हो जाता है। विभेदीकरण मतलब कि विभिन्नता उत्पन्न हो जाता है।
वो लोग का मतलब थोड़ा अलग अलग का रहन सहन हो जाता है, अलग अलग का जो परंपरा वगैरह हो जाता है। अब चलिए हम लोग जानते हैं ग्राम की विशेषता, गांव की क्या क्या विशेषताएं होती हैं। यहाँ तक तो आप उम्मीद है समझ गए होंगे, समझ रहे होंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आगे और भी जो है गांव की विशेषताओं के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। देखिए गांव की विशेषताएं बहुत तरह की होती हैं, एक एक करके हम लोग जानेंगे। सबसे पहली विशेषता क्या है कि जो गांव होता है वो एक निश्चित स्थान पर बसे होते हैं, इसका क्षेत्र निश्चित व सीमित होता है। ये पहली विशेषता है। दूसरी विशेषता है गांव का प्रकृति के साथ निकट व घनिष्ठ संबंध होता है। जो गांव के लोग होते हैं वो प्रकृति प्रेमी होते हैं। ठीक है, एक वर्ड में कह सकते हैं कि गांव के लोग प्रकृति प्रेमी होते हैं। कुछ गांव जो नगर, कस्बे या बाजार के समीप होते हैं, उसके अलावा शेष अधिकांश गांव तो प्रकृति की गोद में बसे होते हैं। मतलब जो अधिकतर जो गांव होते हैं वो घने जंगलों में होते हैं, ठीक है, पहाड़ वगैरह एरिया में होते हैं या प्रकृति से उनका नज़दीकी रिश्ता होता है। तीसरी विशेषता है गांव का आकार सीमित होता है। गांव की आबादी आमतौर पर पाँच हज़ार से कम होती है। ठीक है, आमतौर पर पाँच हज़ार से कम होती है। वैसे कतिपय देशों में दस दस हज़ार तक की आबादी की बसाहट को भी गांव माना जा सकता है। मतलब कि जो अन्य देश है उसमें दस हज़ार जो जनसंख्या वाले जो एरिया है, क्षेत्र है, उसको भी गांव के रूप में कहा जाता है। ठीक है, गांव माना जाता है। आबादी के साथ गांव की जनसंख्या का घनत्व भी कम होता है। चलिए अगली विशेषता क्या है कि गांव के लोगों में व्यावसायिक भिन्नता कम होती है। गांव के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि है। जो गांव के लोग होते हैं वो अधिकतर खेती करते हैं। ठीक है, मुख्य व्यवसाय उनका कृषि ही है। आमतौर पर लोग कृषि कार्य करते हैं। यदि कुछ लोग कोई अन्य धंधा भी करते हैं तो यह भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि से ही संबंधित होता है। जैसे कुछ लोग कृषि करते हैं और कुछ लोग कृषि के अलावा अन्य जो काम करते हैं वो भी कृषि से ही संबंधित होता है। अगली विशेषता है गांव की एक मुख्य विशेषता यह है कि गांव में विभिन्न समूह एक दूसरे के कार्यों पर निर्भर करते हैं। कार्य के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच सहयोगपूर्ण संबंध होता है।
इसके बाद अगली विशेषता है, अगली विशेषता क्या है? भारतीय गांव में श्रम विभाजन का स्वरूप सामान्यतया परंपरात्मक होता है। इसमें विशेषीकरण का अभाव पाया जाता है। गांव में भूमि अधिकांशतः ऊंची जातियों और कहीं-कहीं उच्च मध्यम जातियों के पास होती है। तालाब, कुएं भी अधिकतर उन्हीं के पास होते हैं। हालांकि वर्तमान में सरकारी नल और ट्यूबवेल की व्यवस्था होने से कुएं और तालाब का अब बहुत ही कम उपयोग होता है। जो गांव की विशेषता होती है, एक हालांकि मुख्य विशेषता है कि यहाँ पर जो है जो ऊंची जातियाँ होती हैं और कहीं ना कहीं उच्चतम मध्य जो मध्यम जातियाँ होती हैं, उन लोगों के बीच अधिकतर जो है उन लोगों के पास अधिकतर ज़मीन वगैरह होता है और तालाब कुएं भी उन्हीं के पास होते हैं। अगली विशेषता है ग्रामीण जीवन में विवाह तुलनात्मक रूप से कम आयु में होता है और परिवार का आकार तुलनात्मक रूप से बड़ा होता है। मतलब तुलनात्मक रूप मतलब कि शहर की तुलना में, शहर की तुलना में जो है वहाँ पर विवाह कम उम्र में हो जाता है और जो परिवार का आकार है वो शहर की तुलना में बड़ा होता है। गांव समाज में संयुक्त परिवार का चलन अधिक देखने को मिलता है। अगली विशेषता है ग्रामीण समाज में लोगों के बीच प्राथमिक संबंध पाया जाता है। लोगों में अपने सामने का प्रत्यक्ष संबंध होता है और वे एक दूसरे को भली भांति जानते हैं। अगली विशेषता है ग्रामीण समाज में आर्थिक, राजनीतिक एवं किंचित शैक्षिक आधार पर वर्ग भेद कम होता है, यद्यपि संस्कार जनित जातीय आधार पर भेद प्रखर होता है। अगली विशेषता है ग्रामीण समाज में महिलाओं की स्थिति तुलनात्मक रूप से पुरुषों से निम्न होती है। ग्रा अगली विशेषता है ग्रामीण सॉरी ग्रामीण समाज में तुलनात्मक रूप से परिभाषित तुलनात्मक रूप से अस्थायित्व पाया जाता है। परिवर्तन हो परिवर्तन होता है किंतु उनका दायरा सीमित और गति धीमी होती है। ग्रामीण समाज में व्यावसायिक व सामाजिक गतिशीलता कम होती है। अगली विशेषता है ग्रामीण समाज में अशिक्षा तुलनात्मक रूप से नगरों से अधिक होती है। मतलब यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो अशिक्षित ही होते हैं। अशिक्षा के कारण गांव में अंधविश्वास अधिक पाया जाता है। ग्रामीण कमोबेश भाग्यवादी होते हैं।
अगली विशेषता है ग्रामीण जीवन में धर्म, संस्कृति व परंपराओं का प्रभाव तुलनात्मक रूप से अधिक देखने को मिलता है। अगली विशेषता है और अंतिम विशेषता है ग्रामीण क्षेत्रों में जाति व्यवस्था जो होती है वो अत्यधिक प्रभावी पाया जाता है। ठीक है, जाति व्यवस्था का अत्यधिक प्रभाव पाया जाता है और व्यवसायिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक आदि सभी क्षेत्रों में जातीय नियमों का कठोरता से पालन किया जाता है। जो गांव के लोग होते हैं वो अधिक धार्मिक होते हैं, अधिक जातीयवादी होते हैं, जो कि देखने को यहाँ पर भी मिलता है, जो कि अधिकतर देखने को मिलता है गांव में ही कि जातिवाद यहाँ पर होता है। जो धार्मिक लोग होते हैं वो धर्म को मानते हैं, मतलब कि अलग-अलग धर्म वाले लोग तो रहते हैं, लेकिन अलग-अलग अपने-अपने जो है धर्म के मतलब धर्म के आधार पर विभिन्नता यहाँ पर पाई जाती है। चलिए, उम्मीद है आप यहाँ पर समझ गए होंगे अच्छे से। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से अगर इसको पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।